येस हमने अर्थमेटिक प्रोग्रेशन के अंदर एक तो कर लिया था जंदल टर्म ओफ एपी एक सम अफ एंड टर्मस ओफ एपी नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं इट इस वेट हेडिंग तो ब्लू किलर से डाल देते हैं इट इस अर्थमेटिक मीन अर्थमेटिक मीन अर्थमेटिक मीन है क्या पहले इसे समझते हैं अर्थमेटिक मीन को हिंदी में कते हैं समान तरमादे है क्या बेसिकली रूल वाइज चलते हैं अगर आपके पास में, if 3 और more than 3 numbers are in AP, अगर 3 या 3 से ज्यादा numbers AP में हैं, then the quantities between first and last term, if 3 और more than 3 numbers are in AP, then the quantities between first and last term, first और last term के बीच की quantities are said to be arithmetic mean, तो हम first और last number के बीच में जितने भी numbers आएंगे, उन्हें arithmetic mean कहेंगे, जैसे example समझो, जैसे example से समझाते हैं, जैसे number हमने ले लिए 2, 5, 8, 11, 14, 17, and एक और दे लिता हूं, 20, यह number लिए, तो 2 and 20, इनके बीच में जितने भी numbers हैं, they are said to be arithmetic means, तो 5, 8, 11, 14, and 17 are arithmetic mean of 2 and 20 भी लिख सकते हों, वैसे तो यह सारे number ही AP में हैं, लेकिन बीच वाले numbers को आप arithmetic mean कहते हों, जरूरी नहीं है कि 1, 2, 3, 4, 5 हो, 6 भी हो सकते थे, 7 भी हो सकते थे, 8 भी हो सकते थे, 3 भी हो सकते थे, 4 भी हो सकते थे, 2 भी हो सकते, 1 भी हो सकते, तो आपके पास depend करता है कि बीच में आप कितने number insert करते हो जैसे आपके पास कोई भी two number दिये हुए आप उनके बीच में कुछ numbers को put करते हो अब अगर पूरी series ap बन जाती है तो ये जो starting or land के two number थे इनके बीच के जितने भी number होंगे they are set to be arithmetic means उन्हें arithmetic mean कहेंगे अब arithmetic means निकालते कैसे उसकी बात करेंगे ठीक है तो अब आप लिख लो पहले एक बार इतना फिर method to find arithmetic mean की बात करेंगे arithmetic mean निकालते कैसे तो सबसे पहला हमारा point आएगा number one is single arithmetic mean between a and b a और b के बीच में single arithmetic mean पहले इसकी बात करते हैं तो देखो कैसे इसे समझते हैं जब a और b के बीच में आप single arithmetic mean की बात कर रहे हो तो मालो मैंने single number बीच में लिख दिया जिसको मैंने capital A से लिखा a मुझे एक single arithmetic mean लेना है तो a ले रहा हूँ और आगे b ले रहा हूँ तो इसका मतलब यह three number किस में होंगे ap में so a, a and b are in ap और आपने rule पढ़ा है जब भी three numbers ap में होते हैं तो बीच वाले का double first और last के addition के equal होता है means 2a is equal to a plus b तो a क्या हो जाएगा a plus b by two yellow capital a is equal to a plus b by two तो अगर आप a की बात कर रहे हो तो a और b की average होगा single arithmetic mean means अगर आपको कभी भी single arithmetic mean निकालना है two numbers के बीच में तो आप दोनो number को add करो और उसे two से divide कर दो it is simple average अगर two number के बीच में single arithmetic mean डालना है तो यह single average होगी तीक है यह rule याद दखना write down अभी तो single arithmetic mean निकाला now two arithmetic mean between a and b a और b के बीच में two arithmetic means find कर रहे हैं तो हमने क्या करा जब a और b के बीच में two arithmetic mean find कर दे हैं जब a और b के बीच में two arithmetic means आ रहे हैं इसका मतलब क्या हो गया a a1 a2 and b are in ap अब यहाँ पर क्या करें आप उस case के लिए क्या करो देखो अगर यह number four के four ap में हैं तो यह वाली term fourth number पर आएगी therefore t4 is equal to b t4 equal to b मतलब fourth number पर b है तो t4 can be written as a plus 4 minus 1 into d equal to b d is common difference a is first term तो a plus 3d equal to b और we can say 3d equal to b minus है तो d क्या होगा b minus a upon 3 तो आपके पास common difference निकल गया common difference आपको मिल चुका है जो इनके बीच का gap है जब आपको common difference मिल जाता है और अब आपसे पूछें के हाँ यह term निकालो तो a1 कैसे निकालोगे इस a में d को add कर दो इस a में d को add करो तो first term मिल जाएगी तो a1 क्या होगा a plus b यानि की a plus b minus a upon 3 अब solve करो इसे L से लेकर के 3a plus b minus a upon 3 तो it is equal to 3a minus a is a 2a plus b upon 3 तो first arithmetic mean आ गया इस वन इस first arithmetic mean नाओ second arithmetic mean की बात करते है a2 a2 is equal to a plus 2d इसमें आप 2d को add कर दो तो a2 आ जाएगा so a2 will be तो हमारे पास a2 क्या हो जाएगा दो तरीके है या तो आप a में 2d को add कर दो क्योंकि a plus d तो यह आए था a plus 2d a2 आ जाएगा या फिर a1 आए उसमें d को add कर दो दोनों तरीके हैं तो मैं simple view लेता हूँ a plus 2d means a में इसका double add करना है d का तो क्या आया a plus 2b minus 2a upon 3 3 को calcium लो और value निकालो तो it will be a plus 2b upon 3 तो यह लो a1 हमारे पास में यह आया a2 हमारे पास में यह आया तो अगर कभी भी आपको two numbers a और b के बीच में two arithmetic mean निकालने हैं तो पहला काम क्या करना a, a1, a2 और b four number लो क्योंकि a और b के बीच में two arithmetic mean डाले तो क्या करोगे a, a1, a2 and b b is on fourth number fourth number पे b है तो क्या करो t4 equal to b और t4 क्या होता है a plus 4 minus 1 into d is equal to b means 3d equal to b minus a तो d equal to b minus a upon 3 तो d की value आ गई है जैसे d की value आई a1 निकालना है तो a में d को add करो a1 आ जाएगा a2 निकालना है तो a में 2d को add करो a2 आ जाएगा बस a1 और a2 आपके से दोनों arithmetic mean आ गए ऐसे 3 arithmetic mean निकालना है तो उसका भी funda अलग जाएगा 4 का funda अलग 5 का अलग और एक जंदल rule अलग आ जाएगा ठीक है write down अब हम आगे बढ़ते हैं next point पर आते हैं अभी तो हमने सबसे पहले 1 arithmetic mean निकाले थे a और b के बीच में फिर 2 निकाले अब मैं जंदल rule बना देता हूँ n arithmetic means between a and b a और b के बीच में n arithmetic means find करने है a और b के बीच में n arithmetic means find करने है तब कैसे करेंगे तो अब क्या कर लो let let a1 a2 a3 a4 and so on a n are n arithmetic mean between a and b a और b के बीच में a1, a2, a3 and so on a n n arithmetic means है तो means a a1 a2 a3 and so on a n and b are in a p भई जब हमने बीच में n arithmetic means डाल दिये तो ये पूरे को पूरे नंबर a p में हो जाएंगे अब ये नंबर हमारे पास में already n है एक नंबर उससे पीछे है तो n प्लस 1 और 1 नंबर उससे आगे है तो n प्लस 2 means b हमारे पास n प्लस 2 वी टम होगा repeat करता हूँ कैसे देखो a और b के बीच में आपने n arithmetic means insert करे है मालब वो नंबर insert करे है जिससे ये सारी सीरीज a p बन जाएगे तो आपके पास a1, a2, a3 and so on an n arithmetic means है तो ये नंबर n थे एक नंबर पीछे a खुद है तो n प्लस 1 और ये नंबर आगे n प्लस 2 तो b की जो rank है list के अंदर यहाँ पर ये n प्लस 2 वे नंबर पर होगा means t n प्लस 2 is equal to b t n प्लस 2 equal to b होने का मतलब a प्लस n प्लस 2 minus 1 into d is equal to b n प्लस 2 minus 1 means n प्लस 1 into d is equal to b minus a तो d की value क्या है b minus a upon n प्लस 1 ये फार्मूला याद रखना बहुत important फार्मूला है means अगर आपको two number के बीच में four arithmetic mean insert करने है तो last और first का difference ले लो upon four प्लस 1 कर दो जैसे यहाँ पर n arithmetic mean डालने थे तो last minus first मतलब b minus a upon total number जितने arithmetic mean insert किया उससे add करके extra लिख दो तो b minus a upon n plus 1 common difference निकलते ही हमारा सारा वर्क हो गया अब अगर मुझे a1 निकालना है तो मैं क्या करूँगा a plus d a में d को add करूँगा ये first arithmetic mean निकल जाएगा a2 निकालना है तो a plus 2d a3 निकालना है तो a plus 3d a4 find करना है तो a plus 4d and so on a n find करना है तो a plus nd अब कईों को लग रहा होगा सब tn होता है a plus n minus 1 into d लेकिन इदर a n is equal to a plus nd क्यों आ गया तो सिधा सा reason है भाया ये जो a n है न series के अंदर तो n plus 1 way number पे है क्यों? क्योंकि इससे पहले एक आ चुका है और बीच में n number आया है यहां तक तो ये n plus 1 way number पे हो गया तो देखो a1 लिखोगे a plus d a2 लिखोगे a plus 2d a3 लिखोगे a plus 3d a4 लिखोगे a plus 4d and an लिखेंगे a plus nd तो हमारे पास सारे n arithmetic means निकाले जा सकते हैं most important rule ये है कि common difference कैसे निकलेगा common difference निकल जाए फिर तो आप a1, a2, a3, a4, a5, a6, a7 सब find कर सकते हूँ ओके now write down चलो one more point एक और point थेोरी का कर लेते हैं sum of an arithmetic means between a and b means a और b के बीच में जितने भी arithmetic means आ रहे हैं n arithmetic means उन सारे arithmetic means का sum हमें चाहिए तो देखो सीधा सा rule a और b के बीच में n arithmetic mean है हमें उन सब का sum चाहिए तो कैसे करें आप क्या करो हमें जो addition चाहिए वो चाहिए a1 plus a2 plus a3 plus a4 plus and so on an इन सब की जरूरत हैं इन सब का addition चाहिए और आपने ap में rule पढ़ा है अगर आप कभी भी किसी ap के n terms का sum करते हो तो it will be equal to n by 2 into first plus last term a1 plus an और ये किसके हैं a और b के arithmetic means थे ये याद दखना a और b के arithmetic means थे अलकि मैं rule तो यहाँ पर कुछ और तरीके से भी समझा सकता हूँ लेकिन इसको भी एक बारी method से समझा रहें कैसे आया ये rule तो a1 plus an a1 की value होती है a plus d and an की value होती है अभी अभी निकाली थी a plus nd तो दोना a को pass में ले लो n by 2 2a plus d को साथ में लेते ही 1 plus n into d अगर आप d की value पुट करो 2a plus 1 plus n into ये होता है d होता है b minus a upon n plus 1 अभी यह भी मैंने काल थे इसको याद रखना learn कर देना तो 1 plus n से 1 plus n cancel out हो गया तो value क्या है n by 2 into 2a plus b minus a और we can say n by 2 into 2a minus a is a a plus b और इसको अच्छे तरह से समझो तो आप लिख सकते हो n into a plus b by 2 n by 2 into a plus b by 2 को इस तरह लिख रहा हूँ अब a plus b by 2 क्या होता है a और b की simple arithmetic mean single arithmetic mean तो it can be written as n into a जो हमने पहले निकाला था कि मतलब मुझे सारे के सारे numbers के जितने भी arithmetic mean आए है a और b के बीचे मालो 5 आ रहे है 6 आ रहे है 7 आ रहे है और मुझे उन सबका addition पूछा जाए तो मैं कुछ नहीं करूँगा मैं सिरफ a और b की average ले लूँगा और जो average आएगी उसको n से multiply कर दूँगा या यूँ लिख दो n into single arithmetic mean of a and b अब इसको एक example से और समझ लेंगे repeat कर देता हूँ किया कि हमने हमसे पूछा था कि जितने भी arithmetic mean है उन सबका sum बताओ a1 प्लस a2 प्लस a3 प्लस a4 प्लस and so on a n तो करा क्या a1 अब n terms का sum करो या n by 2 into first plus last term कर दो बात तो यह कि तो n by 2 first a plus d last a plus n d दोनों a को पास में लिख दो d वालों को पास में लिख दो तो क्या है 2 a plus 1 plus n into d अब आपको पता है d की value होती है b minus a upon n plus 1 तो n plus 1 से n plus 1 cancel हुआ 2 a plus b minus a यह value आ गई 2 को मैंने इसके नीचे कर दिया क्योंकि यह single arithmetic mean होता है तो यह आ गया n multiply by a बस बहुत simple rule है याद रखना इस पर based paper में question आ जाते है हलंकि मैं इसको दूसरी trick से भी करवा सकता था AP का rule होता है कि आपके पास first और last term का addition करो या second और second last term का addition करो result हमेशा same होता है ऐसे third या third last का addition करो या first और last का addition करो हमेशा same होता है और हमने का आभी उसको छोड़ देते हैं एक बड़ी simple method से proof कर देते हैं इसलिए किया ही है write down चलो एक simple सा question लेते है question है insert three arithmetic mean between three and nineteen three और nineteen के बीच में three arithmetic mean insert करने है तो देखो बड़ा simple सा rule समझा देता हूं मैं पहले इसे देखो हमारे पास में first number three है और last number है 19 और बीच में insert कितने करने है three arithmetic mean तो common difference क्या होता है b minus a upon n plus 1 means 19 minus 3 upon 3 plus 1 19 minus 3 is 16 upon 4 it is equal to 4 so common difference is 4 तो आपके पास first arithmetic mean आएगा a plus d means 3 plus 4 7 a2 second arithmetic mean आएगा a plus 2d महला अब सीधी बात है 7 में 4 add कर दो 11 third arithmetic mean आएगा 11 में 4 add कर दो 11 plus 4 is 15 तो आपको 3 arithmetic mean निकाल ले थे find हो गए तो means आप कैसे number क्या हो गए 3 7 11 15 and 19 are in AP तो ये number AP में हो जाएंगे और जो हमें 3 arithmetic mean निकाल ले थे हैं हम नहीं गे रहे find कर ले अब अगर मुझसे कोई पूस्टा है कि इन 3 का addition बताओ तो एक तो तरीका में 3 नमबर है तो add कर सकता हूँ ठीक है 19 प्लस 3 22 अपॉन 2 11 it is equal to 33 अगर इन 3 का sum करोगे ना तो 33 ही आएगा चेक कर दो बली 7 प्लस 15 22 प्लस 11 33 तो आप के पास में तरीका है कि आप arithmetic means कैसे insert करते हो कैसे find करते हो ओके write down now one question for you insert 6 arithmetic mean between 4 and 46 4 and 46 के बीच में 6 arithmetic mean find करने है ठीक है write down जल्दी से हो जाएगा ये question आप से चलो देखो सीधा सा रून D is equal to 46 minus 4 अपूरा फार्मूला हर बार मत लिखने बैठ जाना IIT का paper दे रहे हो upon 6 plus 1 7 B minus A upon N plus 1 46 minus 4 is 42 upon 7 it is equal to 6 so common difference 6 हो गया तो numbers क्या है arithmetic means 4 में 6 add करो 10 10 में 6 add करो 16 16 plus 10 sorry 16 plus 6 22 then 28 then 34 and then 40 उसका नमे तो वापस repeat हो जाएगा 46 तो आपके पास से बीच में numbers यह है अब अगर मुझे से पूछ लेता था था इनका sum क्या होगा तो एक तो तरीका में सबको add करो और एक में क्या करो कितने number है 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 into इन दोनों की average 4 plus 46 by 2 2 से 3 बार cancel हो 4 plus 46, 50 50 into 3 is 150 अंसर अगर हो कहे न कि इनका addition निकालो तो जोडने, add करने मत बैठ जाना डिरेक्ट भी आप कर सकते हो 1st और लास्ट का addition अगर मुझे से यह पूछा ही नहीं होता सिर्फ यह कहता कि insert 6 arithmetic mean and find the sum of and find भी नहीं insert 6 arithmetic mean नहीं यह question कर देता कि if 6 arithmetic mean inserted between them 4 and 46 then find the sum of arithmetic mean तो यह भी निकालने की जूट नहीं थी सिर्फ 4 plus 46 upon 2 into 6 खतम आंसर आ जाता अब इनको add करके देख ले न यही आएगा 150 10 और 40 हो गया 50, 16 और 34 हो गया 50, 22 और 28 हो गया 50, 50, 50, 53 तीम आद रुआ खतम next one more question after inserting an arithmetic mean after inserting an arithmetic mean between 2 and 38 2 and 38 2 and 38 the sum of the sum of the sum of the resulting progression the resulting progression is 200 than find the value of n option है अमारे पास 10, 9, 8 and none of these बहुत द्यान से करना question simple सा है देखो आप लोगों नहीं question करा होगा मुझे नहीं पता आपका answer क्या रहा है लेकिन आप पहले question करने से बहले हमेशा steps को द्यान से पढ़ा करो असली answer question में यह चिपा होता है जैसे यहाँ पर after inserting an arithmetic mean between 2 and 38 तो 2 and 38 के बीच में आपने a1, a2 and son an को add कर दिया insert कर दिया the sum of the resulting progression is 200 resulting progression का मतलब यहां से लेकर यहां तक जो पूरी की पूरी progression बने उन सब का addition 200 है मतलब सिरफ बीच वालों का addition नहीं है इन सब का addition 200 है तो question क्या बना कितनी terms होगी n तो यह रही एक पहले एक बाद में तो n प्लस 2 by 2 into first plus last term is equal to 200 n प्लस 2 क्यों किया क्योंकि terms यहां से लेकर यहां तक की हो गई है मैंने सिरफ arithmetic mean का addition नहीं बोला मैंने यह नहीं का के arithmetic means का sum 200 है आपने कर दिया होगा n इंटू 2 plus 38 by 2 जब क्यों होगा n प्लस 2 into 2 plus 38 by 2 तो यह आया n प्लस 2 into 2 plus 38 40 upon 2 is 20 equal to 200 तो 20 से इसको divide करते ही n प्लस 2 equal to 10 so n equal to 10 minus 2 it is equal to 8 so n will be 8 अगर आपका n 10 आ रहा है तो वो wrong आ रहा है और maximum लोग इसका answer 10 निकाल देते हैं क्योंकि वो उस flow में चल जाते हैं जिस flow में हम questions अभी करवा रहे थे कि हमेशा इनका sum पूछते थे अब यहाँ पर total progression का sum है ठीक है राइड़ दो